रौशन रोही से आपकी बातचीत हुई?
आज हुई बस थोड़ी-सी ज़्यादा देर नहीं।
अब हमारा ले खोजो कि थाना पुलिस बकिलावा गे दिलावा लगा के छौड़ी लगाई देनी लीलावा गे।
क्या लगता है जो विवाद यहाँ तक आ चुका है उसको आप संभाल पाएँगे? क्योंकि लगातार आप अपना रिश्ता बचाने का जो प्रयास कर रही हैं, पिछली बार भी आपने यही कहा था हम सिर्फ रौशन रोही के साथ रहना चाहते हैं, उनसे शादी करना चाहते हैं। क्या लग रहा है आप बचा पाएँगे अपने रिश्ते को?
हाँ, बचाएँगे।
खुशखबरी आएगा।
बहुत जल्द आएगा।
जितना हो सके हम बचाने का कोशिश शुरू से करते हैं और अभी भी करेंगे ही। और दोनों में गलतफ़हमी था, जो सर के पास आके थोड़ा-सा दूर हुआ और अभी बहुत बाकी है। अभी टाइम दिया गया है कि समय कुछ कि उनको भी थोड़ा-सा ये मिल जाए, हमें भी मिल जाए।
जब से छौड़ी छोड़ल कई जिंदे जिंदगी लागे मौतिया रे देई के दिले गो कुतिया रे बनैल कई हमारा चुतिया रे।
ये गाना रौशन रोही के जीवन का है।
आज हाई कोर्ट में किरण सिंह और और रौशन रोही दोनों पहुँचे हुए थे अधिवक्ता शिवनंदन भारती जी के पास। आपस में दोनों में बहुत सारी बातचीत हुई, बहुत सारी चीजें हुई। हम साफ तौर पे जानेंगे अधिवक्ता शिवनंदन भारती जी से कि आखिर रोशन रौशन रोही और किरण सिंह को लेकर मामला जो था, जो इतने दिनों से विवाद चल रहा था, उसमें क्या कुछ बदलाव आया, क्या कहेंगे सर?
देखिए, अभी एक प- दोनों को समझाए कौन सी जब रिश्ते में दरार होते हैं तो रिश्ते में सुधार के भी आस होते हैं। तो हम दोनों को समझाए कि भाई एक बार देखिए आप लोग बातचीत करके तो इस तरह के रिश्ते खराब होने में बहुत वक़्त लगता है, उस तरह से रिश्ते सुधरने में भी बहुत वक़्त लगता है। तो ये काउंसलिंग है इसमें अ, और यदि मान लीजिए दोनों पक्ष में नहीं हुआ अड़ियल रवैया रहा, तो लड़की के पास भी केस करने का जो अधिकार है वो रहता है, लड़का के पास भी अधिकार होता है बचने का, डिफेंस कीजिए, तो वो अधिकार पर कोई ख़त्म ये समाज में इस तरीके से ये मैसेज जाना चाहिए कि जब दो पक्षकारों में बातचीत म से बात मामला गड़बड़ा जाए तो एक बार सकारात्मक बातचीत का स्कोप करके पहल करनी चाहिए और यदि ये हो जाएगी तो हमको भी जस मिलेगा, उमेश जी जो हैं उनको भी जस मिलेगा, अखिलेश जी को भी जस मिलेगा क्योंकि इन लोगों ने गार्जियन की भूमिका में इन लोगों ने निभाया और बहुत ही सच्चे दिल से अ, इसमें अखिलेश जी और उमेश जी का भूमिका रहा और इन्होंने बच्ची को भी समझाया, लड़के को भी डाँट-डपट के समझाया कि रहो, तुम लोग में गलतफ़हमी है तो दूर करो। तो सामाजिक दबाव यही होता है, सच्चे मन से समाज की भूमिका होती है यदि सम अ, ये इ इनके दुःख के घड़ी में इनको अखिले वो अ, उमेश जी हैं, पंकज जी हैं, इन लोगों ने साथ दिया तो ये भी बच्ची अपने बोली कि इन लोगों से पूछ रहे मशवरा करके। अब आगे
सर, पिछली बार जो स्टेटमेंट आपने दिया था, रौशन रोही आपके पास आए थे और केस की बात भी चल रही थी, आपने कहा था कि ये सारे केसेज हो सकते हैं, ये सारे एलिगेशन लग सकते हैं, तो हम साफ तौर पे कह सकते हैं कि रौशन रोही जो उस समय जो आपका स्टेटमेंट था वो केस इन पर नहीं हुआ है।
नहीं, केस तो मैंने उसी दिन कहा दोनों में से किसी पर नहीं, ये भी आवेदन दी है, वो भी आवेदन दी है दिया है, केस लॉन्च्ड नहीं हुआ है।
अभी लॉन्च नहीं हुआ, दोनों की तरफ से नहीं हुआ।
नहीं। हाँ।
देखिए हमारे साथ किरण सिंह भी हैं, इनसे जानेंगे कि आज जो बातचीत हुई उसको लेकर ये कितना सहमत है और क्या कुछ कहना चाहेंगे इसको लेकर।
अभी तो आए, जो भी मैटर था हम लोग सर रोशन जी भी आए और हम भी आए, जो भी मैटर था रखा गया और दोनों में गलतफ़हमी था, जो सर के पास आके थोड़ा-सा दूर हुआ और अभी बहुत बाकी है। अभी टाइम दिया गया है कि समय कुछ कि उनको भी थोड़ा-सा ये मिल जाए, हमें भी मिल जाए। बट अभी पूरा स- नहीं हो चुका अभी
क्या लगता है जो विवाद यहाँ तक आ चुका है उसको आप संभाल पाएँगी? क्योंकि लगातार आप अपना रिश्ता बचाने का जो प्रयास कर रही हैं, पिछली बार भी आपने यही कहा था हम सिर्फ रौशन रोही के साथ रहना चाहते हैं, उनसे शादी करना चाहते हैं। क्या लग रहा है आप बचा पाएँगे अपने रिश्ते को?
हाँ, बचाएँगे।
हुँ?
जितना हो सके हम बचाने का कोशिश शुरू से करते हैं और अभी भी करेंगे ही, उसी चीज़ पे।
रौशन रोही से आपकी बातचीत हुई?
आज हुई बस थोड़ी-सी, ज़्यादा देर नहीं।
थोड़ी-सी हुई। चलिए हम ज़्यादा बातचीत नहीं करेंगे इस पे और देखेंगे कि आगे मामला क्या नया मोड़ लाता है। बहरहाल अ, शिवनंदन भारती ने एक पहल किया है, एक प्रयास किया है कि दोनों के रिश्ते में जो दरार आई थी वो हट जाए और दोनों सा- वापस से एक हो जाए। ये अपने आप में कहे तो बहुत बड़ी बात है, शायद ही कोई व्यक्ति ऐसा होता है जो सोचता है कि दो क्लाइंटों के बीच में सुलह करवा दे, क्योंकि आप जानते हैं कि वकील पेशे से जो उनका बिजनेस होता है उनके अनुसार से उन्हें बेनिफिट तब होता है जब वो केस करे। लेकिन यहाँ पे मामला अलग ही है। ये साफ तौर पे कह रहे हैं कि सामाजिक दृष्टिकोण से हमने एक पहल किया है कि दोनों एक हो पाए। बाकी हम लोगों का भी यही सोच था, हमने भी पहले कहा था कि हम दोनों का पक्ष रखेंगे और जाने के बाद प्रयास करेंगे कि दोनों के बीच में जो गलतफहमियां हैं उसको दूर कर सके। आज दोनों में बातचीत हुई है, देखिए आगे क्या कुछ होता है वो भी हम आपको दिखाएंगे। आगे की खबर के लिए बने रहिए हमारे साथ।